दियर फ्रेंड्स यह है फ्लक्चुएटर प्रोटोटाइप मॉडल वन जो एलेक्रिसिटी शॉर्ट सर्किटिंग पे 95% तक फ्रिक्शन रेडेक्शन करता है रेड्यूस करता है फ्रिक्शन को जो शॉर्ट सर्किटिंग करने पे वाटेज ज्यादा नहीं लेता है मतलब जैसे कि कोई एलेट्रिक वेल्डिंग करता है स्पोर्ट वेल्डिंग या आयरन को मेल्ट करता है तो यह ज्यादा एफिशेंट है इसका आपने टेस्ट कि यह वाटेज मीटर में चेक कर लेंगे इसका परफॉर्मन्स क्या है आप भी मालूम पढ़ जाएगा इसका सब्स्क्राइब इसको ऊर्म मतलिंग करकके वाटेक शिटका है पंपरावाट सबस्टिए नहीं की श्यक्ति करें चाहिछ गसा थाए दो नहीं? प्रेट नहीं कैसे श्यक्ति फ्लब सबस्क्टियो नहीं प्लिब कारन कालोक्ति कि ऊप्लिब कालोग कालन नहीं उस गोड़ा बनेरी गोड़ा है और दिनकतन सतराइए यह तुम्हें सब 10W का गोड़ा आई यह आपके जो आए लियुकल के लिए लो ग वाटेश का गहा है विश्वाज गभ द्रीम की पर कुछन थे उनकतन सब्सक्राइए सब्सक्राइब दोध। कर दो को शॉर्ट सर्किटिंग एनर्जी लोड में 95% तक एफिशेंट पाया गया है जिसमें फ्रिक्शन नहीं होता है फ्लक्चुएटर को जिससे ज्यादा एफिशेंट जैसे कि इस्पोर्ट वेल्डिंग में यूज किया जा सकता है और एलेट्रिक वेल्डिंग में इसको यूज किया जा सकता है जिसमें 95% तक एनर्जी सेविंग होगा और मेटल हीटिंग मेल्टिंग एंड कटिंग के लिए भी यूज किया जा सकता है और इसको धर्मल पावर प्लांट में वाटर हीटिंग के लिए यूज किया जा सकता है जिसको हम कोल के जगे पे एलेट्रिसिटी रिसैकिलिंग प्रोसस से हीट क्रेट किया जा सकता है